किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है। गन्ने में कल्लों की संख्या बढ़ सकती है अगर सीडलिंग के माध्यम से आप गन्ना लगाएँ। यहाँ पर हमारे किसान शोभित मलिक जी जो गाजीपुर के रहने वाले हैं, इनके द्वारा पौध गन्ने की उगा करके, पोल्ट्री में गन्ने की पौधे उगा करके और फिर डेढ़ फीट की दूरी पर जो पौध से पौध की दूरी डेढ़ फीट और लाइन से लाइन की दूरी पाँच फीट की दूरी पर इसको लगाया गया था। अभी इन्होंने देखिए गन्ना दिखाया, जो बीज का गन्ना है जिसमें गन्ना बन गया है, चूँकि इसको पहले लगाया गया था तो केन फॉर्मेशन हो गया है मदर सूट में। तो मदर सूट इनके द्वारा तोड़ा जा रहा है। पहले भी मैंने दिखाया है कि मदर सूट तोड़ते हैं। मदर सूट तोड़ने से ये फ़ायदा है कि गन्ने में जो एपिकल डोमिनेंस है वह कम हो जाती है। एपिकल डोमिनेंस इस तरीके से होती है, गन्ना जो बड़ा होता है वो दूसरे गन्नों की भी खुराक लेता रहता है और उसमें सेल डिवीज़न फास्ट होता है, जिसके कारण जो छोटे कल्ले होते हैं सूखते चले जाते हैं और बड़ा कल्ला बढ़ जाता है, बाद में उसमें केन फॉर्मेशन हो जाता है, ऊपर ओवर मैच्योर हो जाता है और बढ़िया जो टिलरिंग है वो नहीं हो पाती। यहाँ पर आप देखें कि एक एक पौधे में आपको दस टिलर, बारह टिलर दिखाई पड़ रहे हैं, यानी दस कल्ले और बारह कल्ले तक बने हुए हैं, अट्ठारह बीस कल्ले तक इसमें बने हुए हैं। रेगुलर आप देख सकते हैं हर अगले पौधे में बहुत अच्छी टिलरिंग हुई है। इस खेत की लागत इन्होंने बताया कि काफ़ी कम आई है। कारण उसका यह है कि गन्ने की पौध इन्होंने तैयार की पोल्ट्री में और तीस पैंतीस दिन बाद इस पौध को पौध से पौध की दूरी डेढ़ फीट और लाइन से लाइन की दूरी पाँच फीट पर लगा दिया। और जो बीज का स्थान था, चूँकि पौध पहले से लगी है, इसमें निराई गुड़ाई जो मैकेनिकल मेथड है उससे या बीडीसाइड डाल करके मेट्रा मेट्राब्यूजिम और शिनकौर डाल करके और बीडीसाइड से बीट को भी कंट्रोल उन्होंने किया हुआ है, जिससे बीट बिल्कुल नहीं, एक बार भी इसमें कोई अलग से ट्रेंच के अंदर निराई गुड़ाई नहीं करनी पड़ी। आप देखें ये जो गन्ने का टुकड़ा इनको निकला है, इसकी अभी बुआई भी करेंगे, इसको काट करके बुआई करेंगे, क्योंकि इसके में जमने की क्षमता काफ़ी ज़्यादा है और इस इस टुकड़े में जो मदर सूट है, इसकी जो आँखें हैं वो बहुत तेज़ी से निकल रही हैं। इसकी बुआई बसंत काल में करेंगे। देखिए शरद का ये गन्ना है और शरद का जो मदर सूट इन्होंने तोड़ा है, इसकी प्लांटिंग भी मदर सूट की करेंगे और ये मानना है कि इससे अच्छी जब अच्छा जर्मिनेशन होगा। बीज चूँकि ये रोगमुक्त है, इसलिए इसमें कीड़े मकोड़े यानी रेड रॉट जैसी बीमारी नहीं होगी और जो अर्ली शूट बोरर वगैरह है वो भी जल्दी नहीं लगेगा। किसान भाइयों, अगर पोल्ट्री से गन्ने की सीडलिंग आप रोपित कर लें, ख़ासतौर से सितंबर अक्टूबर के महीने में, तो इस प्रकार से टिलरिंग बहुत अच्छी ली जा सकती है, यानी गन्ने की पौध तैयार की जा सकती है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।